नई पड़ोसन। प्यार और दोस्ती के बीच का जो रिश्ता होता है ना, वैसा ही कुछ रिश्ता है शर्मा जी का अपनी पड़ोसन बबीता भाभी से।
अरे सुनिए ना, कुछ पैसा देकर जाइएगा। मैं और पड़ोस की बबीता भाभी आज शॉपिंग में जाएँगे।
बबीता भाभी का नाम सुनते ही शर्मा जी के कान खड़े हो जाते हैं।
हाँ हाँ क्यों नहीं? तुम तो ये क्रेडिट कार्ड ले जाओ। और हाँ मैं ऑफ़िस जाते वक्त तुम दोनों को मॉल में भी छोड़ दूँगा।
अरे वाह, ये तो मज़ा ही आ गया। मैं अभी बबीता भाभी को तैयार हो जाने को कहती हूँ।
शर्माइन और बबीता में बात हो जाती है।
ये महँगा वाला परफ्यूम लगा लेता हूँ। भाभी जी बगल में बैठेगी तो इम्प्रेस हो जाएँगी।
दोनों मियाँ बीवी घर से बाहर निकलते ही है कि शर्माइन बगल वाली सीट में बैठती है।
अरे तुम पीछे जाओ ना।
अरे पीछे का है? अरे तुम ड्राइवर लगोगे ना, मैं और बबीता भाभी पीछे बैठ गए तो।
अरे नहीं नहीं वो तो आगे बैठेगी।
और क्या बात है, कुछ ज़्यादा ही जज्बात नहीं उछल रहे हैं तुम्हारे। मैं उतर रही हूँ, कैब से चली जाऊँगी।
अरे मेरी प्यारी बुलबुल वो मेरा ऑफ़िस का बैग देख रही हो ना।
हाँ तो रोज ही तो देखते हैं, आज का नया है।
अरे उसमें ना ऑफ़िस का कैश रखा है। अब ये बबीता भाभी का तो कोई भरोसा है नहीं। चोर तो लगती है तभी तो।
अरे का का तभी तो। अरे कैसे चोर लगती है वो तुम्हें? का चुरा लिया उसने तुम्हारा?
<laughs> अब क्या बताऊँ? मतलब कि अब पैसे गायब हो गए तो शर्मा शर्मी में कुछ बोल भी नहीं पाएँगे। तुम बैग पकड़कर पीछे बैठ जाओ, वो आगे बैठ जाएँगी।
होता भी ऐसा ही कुछ है। बबीता जी बैठ जाती है शर्मा बाबू के बगल में। अब जो कार स्पीड ऑफ़िस जाने के लिए सेवेंटी होती थी, वो फोर्टी में आकर अटक जाती है।
अरे क्या बात है, आज तो आपकी कार चल ही नहीं रही है।
बबीता जी ज़ोर से सांस लेते हुए कहती हैं, ये कैसी प्यारी सी महक है।
अरे लगता है मेरा परफ्यूम है, लेकिन मैंने तो लगाया नहीं।
अरे वो लगता है गलती से मैंने
अरे शर्मा जी, लेडीज़ परफ्यूम।
अब अब जी जी वो बाज़ार आ गया। अच्छा आप लोगों का अगर टाइम लगेगा तो बता देना, मैं आ जाऊँगा लेने।
अरे नहीं ना, ठीक है जाओ अब ऑफ़िस। हाँ वैसे ही लेट हो रहे हो कब से।
बाय बाय भाभी जी, अच्छे से शॉपिंग करिएगा।
जी <laughs> बिल्कुल।
अगले दिन।
अरे सुनिए तो शाम को जल्दी आ जाइएगा, वो बबीता भाभी है ना।
अब क, क, कौन बबीता भाभी याद नहीं आ रहा।
अरे वही वाली जिसके साथ आपने हमें मार्केट में छोड़ा था, याद नहीं का?
अरे कौन वो पतली लंबी काले काले बालों वाली हिरण जैसी आंखों वाली, वही ना। अरे याद नहीं आ रही अच्छे से।
वाह जी वाह, अरे और कितना याद रखोगे? उन लोगों के घर हमारा आज रात का खाना है, टाइम से आ जाना।
शर्मा और शर्माइन पड़ोस की बबीता भाभी के घर खाना खाने जाते हैं, जहां बबीता का पति कहता है,
<laughs> अरे आइए आइए भाभी जी, आप ही का इंतजार हो रहा था। देखिए आज सब्जी मैंने खुद आपके लिए अपने हाथों से बनाई है। <laughs> अच्छा तो कभी हमारे घर भी आइए, खाने में मैं भी खिलाऊंगा बबीता भाभी को अपने हाथ का कोरमा मसाला।
अगर आप दोनों की खुद की तारीफ हो गई हो तो थोड़ा बैठकर बात कर लें।
<laughs> अब, अरे बबीता जी, आपकी शादी अरेंज्ड मैरिज लगती है, तभी आप कहाँ इतनी सुंदर और भाई साहब।
अरे नहीं नहीं, हम लोगों की तो लव मैरिज थी। मैंने तो सोलह सोमवार रखी थी इनके लिए।
अरे हाँ, मैंने भी इनसे शादी के लिए ना सोलह सोमवार रखे थे।
अच्छा, और व्रत करने के बाद ये मिले आपको? <laughs>
अरे चुप रहिए ना, कुछ भी बोले जा रहे हैं। कितनी प्यारी जोड़ी है शर्मा और शर्माइन जी की। <laughs>
हाँ वैसे और भी अच्छी हो सकती थी। <laughs>
सब खाना खाकर अपने घर के लिए निकल ही रहे होते हैं कि
और हाँ, अब हम लोगों को एक दूसरे के घर जाने के लिए किसी बहाने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। अरे भाई पड़ोसी हैं, वो भी एक उम्र के। क्यों मिसेस शर्मा?
अरे मुझे और कविता भाभी को तो बोलने की भी जरूरत नहीं है। वो कहा ना, हम लोग वैसे भी साथ ही रहते हैं। कभी वो सुबह मेरे घर में तो शाम को मैं उनके। <laughs>
एक दिन शर्मा जी ऑफिस से शाम को घर आने के बजाय बबीता जी के घर मिठाई का डिब्बा लेकर पहुंच जाते हैं।
अरे भाभी जी कहाँ हैं आप?
अरे भाई साहब, आप, मुझे लग ही रहा था कि आप ही होंगे। <laughs>
जी भाभी जी, कनेक्शन इसी को तो बोलते हैं। <laughs> वैसे ये लीजिए मिठाई खाइए, मेरा प्रमोशन हो गया जी।
आपने भाभी जी यानी अपनी बीवी से शेयर कर ली ये बात और मिठाई दोनों?
अरे नहीं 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 भाभी, जैसे ही मेरा प्रमोशन हुआ मिठाई लेकर सीधे आपके घर आया हूँ। लीजिए लीजिए, खा लीजिए।
तभी पीछे से शर्माइन आकर खड़ी हो जाती है।
अरे मिठाई का दौर खत्म हो गया हो तो घर चलेगा।
शर्माइन को देखकर शर्मा सक पकासा जाता है।
अब हाँ हाँ चलो चलो, वो भाभी जी तो बोल रही थी कि
जी शर्मा जी, इसीलिए मैं बोल रही थी कि मुझे लगा आप ही होंगे, क्योंकि आपकी वाइफ मेरे घर में थी तो आपको तो ऑफिस से सीधा यहीं ही आना था ना। <laughs> घर आकर शर्माइन शर्मा पर बरसती है।
अरे देख रहे हैं हम, कुछ दिनों से आप बबीता जी पर कुछ ज्यादा ही मेहरबान हो रहे हैं।
अरे वो तो तुम्हारी सहेली है तो मैं थोड़ा भाव दे देता हूँ, वरना तो तुम जानती हो मैं तुम्हारे बिना किसी को देखता तक नहीं हूँ।
हाँ हाँ देख रहे हैं हम कि तुम किसे देखते हो और किसे नहीं। प्रमोशन हुआ, दिन में चार चार बार फोन पर बात हुई, पर मुझे बताना जरूरी नहीं था, क्यों?
शर्मा देखता है कि दरवाजे में बबीता खड़ी है और सामने बीवी की तभी
हाय हाय रे हाय, मेरे सीने में दर्द आई, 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 आ।
वो सीना पकड़कर बैठ जाते हैं। अब एक तरफ से बीवी शर्मा जी को पकड़ती है और एक तरफ से बबीता जी। बेचारे शर्मा जी इस बार तो बच गए, लेकिन देखना बाकी है कि आखिर कब तक। <laughs>